तो गाइस मुझे पता है कि आप सभी की फेवरेट है स्कॉर्पियो एन। आज हम आपको कुछ खास बताने वाले हैं स्कॉर्पियो एन के बारे में। हम बताएंगे कि क्या आपको इसका z6 variant opt करना चाहिए या फिर आपको इसका Z4 variant opt करना चाहिए। जाहिर सी बात है कि कुछ प्राइस डिफरेंस तो दोनों के बीच में होगा ही, और जो प्राइस डिफरेंस आपको मिलता है दोनों वेरिएंट्स में वो मिलता है मिनिमम वन लाख रुपीस का। और ये जो प्राइस डिफरेंस मैंने आपको बताया वन लाख का, ये बताया एक्स शोरूम की फॉर्म में। अगर आप ऑन रोड प्राइस देखेंगे दोनों का तो उसका जो प्राइस डिफरेंस होगा वो एक से डेढ़ लाख रुपीस के बीच में आपको मिलेगा। तो अभी हमारे पास z6 variant इधर है और Z4 variant इधर है। देखने से दोनों ही कार्स आपको एकदम सेम सेम लग रही होगी, ब्लैक कलर दोनों में आपको मिल रहा है, लेकिन मैं आपको बेसिक डिफरेंस पहले दोनों के बीच में आपको बता देता हूं। ये जो z6 variant है ये सिर्फ आपको दो ही वर्जन में देखने को मिलता है, जो कि है डीजल मैनुअल और डीजल ऑटोमेटिक, वो भी रियर व्हील ड्राइव के साथ। इस z6 variant में आपको फोर व्हील ड्राइव का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, लेकिन ये जो Z4 variant है ये आपको ऑलमोस्ट सभी कॉम्बिनेशन में अवेलेबल है, यानी कि डीजल में भी आता है, पेट्रोल में भी आता है और डीजल फोर व्हील ड्राइव में भी ये वेरिएंट आपको आता है। और ये जो बेसिकली वेरिएंट है Z4 variant, ये उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा अच्छा ऑप्शन बन जाता है जो कि कम प्राइस में फोर व्हील ड्राइव के मजे लेना चाहते हैं।
अब गाइस z6 variant में पेट्रोल वर्जन तो आता नहीं है, तो इसलिए इस वीडियो में हम z6 और Z4 के बस डीजल वर्जन को ही कंपेयर करेंगे।
नीचे की साइड देखेंगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा।
Z4 variant में आपको ब्लैक स्किड प्लेट देखने को मिलती है, जबकि z6 variant में आपको सिल्वर कलर की स्किड प्लेट देखने को मिलेगी।
इस वजह से देखने में थोड़ा सा लुक वाइज आपको ये डिफरेंट लगेगी और थोड़ा सा ज्यादा अपीलिंग लगेगी। बाकी दोनों ही कार्स के वेरिएंट्स में आप देख सकते हैं कि फॉग लैंप्स आपको नहीं दिए गए हैं, ऑल्दो हाउसिंग आपको प्रोवाइड की गई है, यानी कि आप फॉग लैंप्स आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। बाकी गाइस इस स्किड प्लेट के अलावा कोई और डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा।
लेकिन गाइस यहाँ पे एक छोटा सा ट्विस्ट आ जाता है, और वो ट्विस्ट क्या है आपको इस टेबल में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि दोनों ही वर्जन्स के डीजल इंजन आपको सेम ही डिस्प्लेसमेंट के साथ मिलता है, जो कि है 2.2 लीटर का एम हॉक डीजल इंजन। बस डिफरेंस इतना है कि Z4 variant का जो four by two diesel manual वाला वर्जन है उसमें जो आपको पावर एंड टॉर्क फिगर मिलती है वो बाकी वर्जन के कंपैरिजन में कम है, क्योंकि यहाँ पे आपको 130 bhp of power and 300 newton metres of torque मिलता है। इसलिए पर्टिकुलरली ये वाला जो Z4 का वर्जन है ये z6 variant के four by two diesel manual version के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम पावरफुल है। इसलिए एक से डेढ़ लाख रुपए एक्स्ट्रा अमाउंट दे के अगर Z6 four by two diesel manual को ऑप्ट करेंगे तो शायद वो एक बेहतर डिसीजन होगा। बाकी इन सभी वेरिएंट्स के अलावा आप देख सकते हैं कि पावर और टॉर्क फिगर में दूसरे वेरिएंट्स में कोई भी डिफरेंसेस नहीं है।
लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया था कि Z4 variant में फोर व्हील ड्राइव का ऑप्शन हमें देखने को मिलता है, तो इस वजह से ये वेरिएंट उन लोगों के लिए काफी अच्छा ऑप्शन बन जाता है जो कि एक हार्डकोर ऑफ रोडर वाली कार के शौकीन है और बेसिकली उन्हें एक फोर व्हील ड्राइव वर्जन चाहिए। इसके अलावा गाइस एक बार आप इनकी साइड प्रोफाइल चेकआउट करेंगे तो साइड प्रोफाइल से आपको लुक वाइज देखने में बहुत ही सिमिलर लगने वाली है ये दोनों ही कार, बट एक डिफरेंस आपको z6 variant में देखने को मिलेगा।
उसमें आपको जो रूफ रेल्स मिलती है वो मिलती है सिल्वर कलर के साथ, लेकिन Z4 variant अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो आपको रूफ रेल्स मिल रही है ये मिल रही है ब्लैक कलर के साथ। ऑल्दो ये वाला जो डिफरेंस है वो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, कलर जो है वो सब्जेक्टिव होता है, हो सकता है काफी लोगों को ब्लैक कलर में ये रूफ रेल्स देखने में अच्छी लग रही हो। एक और चीज गाइस यहाँ पे आप नोटिस करेंगे कि दोनों ही कार्स में आपको व्हील कवर्स अभी देखने को नहीं मिल रहे हैं, लेकिन जब आप इन दोनों ही कार्स को डीलरशिप से परचेज करेंगे तो आपको कंपनी फिटेड व्हील कवर्स देखने को मिलेंगे, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ प्लेस किए गए हैं। ओआरवीएम्स पे आप देख सकते हैं दोनों ही वेरिएंट्स में आपको टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, लेकिन दोनों ही वेरिएंट्स के ओआरवीएम्स को आप, आपको मैनुअली फोल्ड करना पड़ेगा। इसमें भी आपको डिफॉगर मिलता है, इसमें भी आपको डिफॉगर मिलता है। वाइपर दोनों ही कार्स में आपको देखने को मिल रहे हैं। पार्किंग कैमरा आपको किसी भी वेरिएंट्स में देखने को नहीं मिलता है, लेकिन सेंसर्स आपको नीचे की साइड दे दिए गए हैं।
इसके अलावा Z6 variant में आप देख सकते हैं कि जैसे आपको फ्रंट में सिल्वर कलर की स्किड प्लेट मिल रही थी, सेम उसी तरह रियर में भी आपको सिल्वर कलर की स्किड प्लेट देखने को मिल रही है।
दोनों में से एक का बूट मैं ओपन कर देता हूं। तो पहले ही जो थर्ड रो है इसको मैं पूरा ऊपर की तरफ एडजस्ट करता हूं और यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का बूट स्पेस देखने को मिलता है। और यहाँ पे गाइस एक चीज आप नोटिस करेंगे कि आप इसे 60-40 स्प्लिट नहीं कर सकते हैं। चलिए देखते हैं एक बार Z6 variant में कैसा आपको बूट स्पेस मिलता है। Z6 variant का बूट स्पेस आप यहाँ पे देख सकते हैं, एग्जैक्ट उतना ही बूट स्पेस मिलता है। इसमें भी आप 60-40 स्प्लिट नहीं कर सकते हैं। तो ओवरऑल फीचर्स में और लुक्स की बात करें तो बहुत ज्यादा डिफरेंसेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो अब चलते हैं इंटीरियर में, जहां पे आपको मेन डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे दोनों ही वेरिएंट्स में। ऑल राइट गाइस, हम बैठ चुके हैं Z6 variant के इंटीरियर में। यहाँ पे सबसे पहले आपको डिफरेंस जो देखने को मिलेगा वो मिलेगा सनरूफ का। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको काफी बड़ी साइज की सनरूफ देखने को मिलती है। ऑल्दो ये पैनोरामिक सनरूफ नहीं है, लेकिन जितनी भी आपको मिलती है आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। और ये वाली जो सनरूफ है वो गाइज आपको Z4 variant में देखने को नहीं मिलती है। सनरूफ से अगर आपको बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता तो डेफिनेटली नेक्स्ट फीचर से आपको फर्क पड़ेगा, जो कि महिंद्रा का एड्रेनॉक्स सिस्टम। यहाँ पे जो आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है वो आपको टॉप वेरिएंट वाला ही मिलेगा।
साथ ही साथ इस वेरिएंट में आपको wireless Android Auto and Apple CarPlay मिलेगा, कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी मिलेगी, अमेजॉन अलेक्सा मिलेगा और साथ ही साथ ड्राइव मोड्स भी आपको यहाँ पे मिलेंगे। इतना ही नहीं गाइस, Z6 variant में आपको 4 स्पीकर्स एंड 2 ट्विटर मिलते हैं, जबकि Z4 variant में आपको ट्विटर नहीं मिलते, यानी कि वहां पे आपको बस 4 स्पीकर्स ही मिलेंगे। इसके अलावा गाइस सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो Z6 variant में आपको ESC, hill hold control, hill descent control, ABS with EBD, 2 airbags and SOS function देखने को मिलता है।
बाकी इंटीरियर की बात करें, यहाँ पे आप कुशनिंग देख सकते हैं, अंडर थाई सपोर्ट देख सकते हैं, काफी कमाल का है। अपॉल्स्ट्री काफी ज्यादा अच्छी लगती है। डैशबोर्ड की अगर यहाँ पे हम फिनिशिंग की बात करें तो ये डुअल टोन फिनिशिंग भी काफी ज्यादा अमेजिंग लगती है। अब क्विकली चलते हैं एक बार Z4 variant में और वहां पे देखते हैं कि कुछ कमी तो नहीं है उस वेरिएंट में। तो गाइस हम आ गए Z4 variant में और सबसे पहले शुरुआत मैं करूंगा यहाँ से। ये आपको four wheel drive gear selector देखने को मिल जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इंफोटेनमेंट सिस्टम की अगर आप स्क्रीन देखेंगे तो आपको उस Z6 variant जैसी ही देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे एड्रोनॉक्स यहाँ से मिसिंग है जो कि आपको Z6 variant में देखने को मिल रहा था। इसके अलावा एक और चीज मिसिंग है जो कि है सनरूफ।
Z4 variant की अगर हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे भी आपको वैसे तो Z6 वाले सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं, बस डिफरेंस इतना ही है कि इस वेरिएंट में आपको hill hold control, hill descent control सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ ही आएगा, जबकि Z6 वेरिएंट में हमने देखा था कि ये तीनों ही फीचर्स हमें मैनुअल के साथ भी मिल रहे थे।
बाकी आप फीचर्स देख सकते हैं, इंटीरियर देख सकते हैं, अगेन आपको एग्जैक्टली वही इंटीरियर देखने को मिल रहा है जैसे कि आपको Z6 वेरिएंट में देखने को मिल रहा था।
एक चीज से मैं यहाँ पे थोड़ा सा डिसअपॉइंट हूँ और वो ये है कि दोनों ही वेरिएंट्स में आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं दिया महिंद्रा ने।
इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको जो एमआईडी मिलता है वो मिलता है मोनोक्रोम की फॉर्म में, जबकि Z6 वेरिएंट में जो आपको एमआईडी मिलता है वो, वो आपको कलर्ड वाला मिलता है। तो गाइस फाइनली समराइज करते हैं अब कि क्या-क्या डिफरेंसेस आपको दोनों ही कार्स में देखने को मिलते हैं। पहले तो Z6 वेरिएंट में हमने आपको दिखा दिया कि सनरूफ आपको वहां पे मिल जाती है। दूसरा एड्रेनॉक्स आपको इस वाले वेरिएंट में देखने को मिल जाता है। बाकी बात करें अगर रूफ रेल्स की और स्किड प्लेट की तो वो Z6 वेरिएंट में आपको सिल्वर कलर की देखने को मिल रही है, बट अगेन लुक एक सब्जेक्टिव चॉइस है और ये जो कॉस्मेटिक डिफरेंस है मुझे नहीं लगता कि ये किसी भी तरह से एक डील ब्रेकर पॉइंट।
बाकी safety features and engine specifications जो भी आपको मैंने इस वीडियो में बताई है उसको देखने के बाद तो यही लगता है कि Z6 वेरिएंट जो है वो slightly better value for money variant बन जाता है।
अब आप हमें नीचे कमेंट्स में बताइए कि कौन सा वेरिएंट आपको ज्यादा पसंद आया, Z6 वेरिएंट या फिर Z4 वेरिएंट, और क्या आप 1 से 1.5 लाख रुपए एक्स्ट्रा अमाउंट दे के Z4 से Z6 वेरिएंट पे जाएंगे या फिर नहीं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो मेक श्योर गाइस वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.